ये सभी लोगों को करना चाहिए।
उस दिन तो मैं ये संदेश देना चाहती हूँ और मेरा कहना है कि योगी निरोगी होता है, सबको योगा करना चाहिए और हमारे आसपास में पड़ोस में जो बूढ़े बुज़ुर्ग होते हैं उनको सबको लेके उस दिन तो योगा डे मनाना चाहिए। उनका मोटापा भी बहुत से कम हो गया, <laughs> बहुत मोटे थे वो।
अब योगा बोल तो कुछ तीन किस्म के है, ठहर कर करने का अलग है, बैठ कर करने का अलग है, सो कर करने का अलग है। उसके अंदर बहुत इम्पोर्टेंट बोल तो सूर्य नमस्कार है, सर्वांगासन है, शीर्षासन है। ये आसन के आसन के माँ बोल तो सर्वांगासन है, पिता बोल तो शीर्षासन है, सूर्य नमस्कार जैसा अंकल जैसा है। ये सब करे तो बहुत अच्छा हो जाएगा। सेवेंटी सिक्स चल रहा हूँ।
कितने साल से आप यह योग कर रहे हैं?
मैं पंद्रह साल से कर रहा हूँ, पंद्रह साल से कर।
विगत पंद्रह साल से, तो उसके फ़ायदे क्या है?
फायदा बोले तो जब तक भगवान हमारे आयु देंगे तब तक हंसते हंसते हमें प्राण छोड़े, मगर रोग रोग बिना से कर सकते।
आ, हमारा ओम योगा केंद्र है, एक रजिस्ट्रेशन है। मैं एमएससी योगा कर रहा हूँ। मैं अभी उन इनके साथ में हम ओम योगा केंद्र उचित फ्री फ्री ऑफ कॉस्ट हम अभी गांव-गांव के जाके वो योगा सिखाते, प्राणायाम, आसना और ध्यान सबके इस, इसके बारे में और उनको बोलते हैं। ये करे तो भी क्या होता है उनको सिखाते हैं। दस दिन में वो पॉजिटिव कितना होता है वो रिजल्ट मिलता। दस दिन में आपको वो क्या होता है मालूम हो, मालूम पड़ता।
सारा गुलबर्गा योगासन से हमें जानते हैं, बहुत खुशी है। जितने भी लोग आर एट इयर्स हो नाइन्टी इयर्स एज वाले भी अच्छे हैं। हमें छोटा बच्चे से लेकर सब लोगों को सिखा रहे।
जब इनसे हमारा मीट हुआ तब से वो बताए तो उनके सुनते गए हम, करते गए, उसका लाभ लेते गए हम।
आपको क्या क्या बेनिफिट महसूस होता है?
हम बहुत फिट लगते हैं, हम अपने आप से बहुत उत्साह रहता दिन भर। जब योग नहीं करते तो थोड़ा काम किया तो थक जाते, जब योग करते हैं तो दिन भर हमेशा खुश रहते, रात तक सोने तक।
मैं तो बात इससे स्टार्ट करना चाहती, मेरा ही एग्जांपल लेती, तभी मैं योगा नहीं करती। उस डे पूरा फुल स्ट्रेस में रहते और कुछ भी काम में इंटरेस्ट नहीं रहते। तो योगा से इतना बेनिफिट है, full day we can do the hard works, any works with with fresh mind.
Narendra Modi बहुत thanks बोल सकते हैं। सबका डे बना रहे, योगा डे नहीं था वो, उसके बाद से वो लास्ट साल से अब सारा विश्व जान रहा योगा। अब सबको मालूम है योगा नहीं करे तो हमें नहीं बच सकते। आसन से क्या होता, अच्छा से निरोगी बनता, शक्ति बनता। ये योग से क्या होता, मनुष्य शांति मिलता। दोनों मिले तो जीवन संपूर्ण होता, नहीं तो अपूर्ण होता, अपूर्ण होता। वो इसको Brahma Kumaris बहुत thanks बोलना, सारा लोगों को भगवान को पहचान करे, भगवान के बेटे हैं, भगवान की याद करो बोल को, वो बहुत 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 धन्यवाद है। मेडिटेशन और योगासन करे तो, तो हमारा सब का जीवन धन्य होता, नहीं तो नरक हो जाता। जो रोग से <laughs> नरक हो जाता, भगवान ज्ञान है सो नरक हो जाता। दोनों मिले तो संपूर्ण पूर्ण बन जाते हैं।
हमको एनर्जी जो मिलती है उससे जब जब भी सम परिस्थिति ऐसी आती है कि हम अपने आप में कंट्रोल नहीं कर पाते, कभी गुस्से में, कभी उसमें, तो वो हमें योग में मेडिटेशन से वो हमको पावर मिलता है।
Yoga, I have not started, but I have seen and all as uh, APJ Abdul Kalam said, take care of your body because it is the only place where you have to live. ABCD means anybody can do it and all. I have seen from my friends, uh, relatives, others and all. The moment they come out after doing this meditation, they feel so peace. Like uh, before I just spoke to them, they couldn't speak that well and all. After that meditation, I began to realize that they know something, they are understanding. They are understanding others. It is better to understand others rather than us and all that. When we go into the shoes of others, we can make. So in that way, I realize that it is necessary for all of us to do yoga and all that. And by doing yoga, we keep surrounding clean, we keep our health clean and all that. We'll be away from doctors. And moreover, we'll be very, very, very happy throughout our life and all that, which is necessary for all of us. I'm uh, basically a lecturer. Earlier, I would get uh, angry on others and all that. Now, by doing this yoga, it is making me to be very friendly with students. And that I'm realizing that students are also enjoying my classes and all that. This I'm getting from this yoga only.
ये स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मस्तिष्क रहता है बोलते ना, इसलिए स्वस्थ शरीर रहना बोले तो योगासन करना चाहिए, स्वस्थ मस्तिष्क रहना बोले तो वो ध्यान और प्राणायाम करने चाहिए आवश्यक। वो हमारा लेडीज़ को तो बहुत आवश्यक है अब दिनों में ध्यान और प्राणायाम। वो करे तो मैं तो टू थाउज़ेंड फाइव में मेरा शर शरीर बहुत ये हुआ था। जब से मैं सीख के प्राणायाम और ध्यान डेली एक घंटा करती हूँ, जब से मेरे को कुछ भी शरीर का और मानसिक का कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है।
एक्चुअली मेडिटेशन आज के ज़माने में स्टूडेंट्स को बहुत करना चाहिए।
योग बिना तो कुछ नहीं है। हम लोग रोज़ योगा करते हैं नियमित रूप से, वरना योग बिना तो दिन ही कुछ भी अच्छा नहीं है। योगा करना तो बहुत ज़रूरी है।
तो मेरे ख्याल से योग तो ज़रूर करना चाहिए, योग से काफ़ी फ़ायदा होता है।
डेली राजयोग करते हैं, सबको करना है। वर्तमान समय ऐसा है कि जो बीमारियाँ कितने बढ़ते जा रही है तो ये इससे ही अच्छा होता है ना, दवाई से अच्छा नहीं हो रहा है, वो हमारा अनुभव है।
मुझे एक बार वर्क प्रेशर बहुत ज़्यादा हुआ, मैंने अपनी नब्ज़ को देखा तो बहुत हार्ट बीट काफ़ी ज़्यादा थी। मुझे एहसास हुआ कि मेरा बीपी बढ़ रहा है और फिर मैंने सोचा कि मुझे मेडिटेशन करके देखता हूँ, हो सकता है कि इससे मुझे तुरंत रिलीफ मिले। और मैंने आँख बंद की और योगा की ध्यान मुद्रा में गया और मैंने देखा कि मेरा पूरा बॉडी एकदम रिलैक्स हो गई और बीपी एकदम नॉर्मल हो गया। तो ये रियल एग्जाम्पल है, रियल प्रैक्टिकल थिंग है। यदि आप योगा करते हैं तो आपकी बॉडी काफ़ी रिलैक्स हो जाती है।
बहुत ही अच्छा है, लोगों को जागरूक करने के लिए बहुत ही बेहतरीन है ये। बट लोगों को स्वस्थ रहने के लिए जो तरीका जो ढूंढा है हमारे प्रिय प्रधानमंत्री जी ने, उनके आह्वान पर जो ये प्रोग्राम हो रहा है, मैं चाहता हूँ सबको इसमें पार्टिसिपेट करना चाहिए और बहुत ही शरीर शारीरिक रूप से ही नहीं मानसिक रूप से भी बहुत लाभ मिलता है इससे।
योगा से सब लोगों के लिए mentally, morally, physically and spiritually सब उपयोग है।
हमको हमारे Brahma Kumaris आश्रम में सिखाया गया कि खुद को आत्मा समझो और परमात्मा को याद करो, यही सिखाते हैं हम, इसी के लिए योग करते रहते हैं। आँख खोल के योग करते रहते हैं और जितना धीरे धीरे टाइम बढ़ाते रहते हैं, फिर उसके बाद जितना समय बोले उतना समय योग में बैठ सकते। जब खाली में समय मिले चलते फिरते भी खुद को आत्मा समझे और परमात्मा को याद, परमात्मा की याद में रहते हैं। मैं 2007 से राजयोग का अभ्यास करता हूँ। राजयोग का अभ्यास करने से मेरा शरीर बहुत अच्छा है। अभी मुझे कोई शरीर में तकलीफ नहीं है। मैं जब कमर की दर्द थी उस समय पेन किलर रोज़ खाना बोल के डॉक्टर बताया था। मैंने ये राजयोग सीखने के बाद पेन किलर खाना छोड़ दिया और सारे बुराइयां भी छोड़ दिया मैंने।
वेल, मेडिटेशन तो it really works a miracle. तो मेडिकेशन तो दवाई तो मैं खाता हूँ, एक दवाई खाता हूँ, दो फ़ायदे होते हैं तो एक प्रॉब्लम भी हो जाती है। तो जैसे उनके साइड इफ़ेक्ट्स है, अभी तो कोई छः सात दवाई इकट्ठे खाने होती है तो I am really I don't feel comfortable at that time. But if अगर मुझे if I find the way to say goodbye to drugs, I will be the happiest person to say with the good effects of meditation and diet and lifestyle change और याद खुद या याद खुदा करके याद भगवान को या बाबा जो भी आप इसको कहेंगे, तो उसका सिस्टम जब ये हमें मेडिटेशन में हमें सिखा रहे थे, मुझे लगता था कि कोई सुपर पावर आ रही जो मेरी कॉर्नरीज आर्टरीज को क्लीन कर रहा था। That I really felt as if something is happen. तो अब उसको प्रैक्टिस करूँगा।
योग के अंदर इतनी शक्ति होती है जो मेरे शरीर के अंदर ऐसे आई और मेरा जो है माइंड जो है ना चेंज हो गया है।
योगा से इस तरह पीस लाया जा सकता है कि जैसे हम लोग योगा करते हैं या मेडिटेशन करते हैं तो हमें बड़ा रिलीफ मिलता है। ऐसे लगता है कि हम ना सोल हैं और हम भगवान की तरफ पहुंच गए हैं। तो बॉडी कॉन्शियस नहीं होते, सोल कॉन्शियस हो जाते हैं। तो इससे बड़ा रिलीफ मिलता है हमें।
Yeah, meditation is very important. Uh, you know, it's not just for physical health, but uh, very important for mental health. So you we feel relaxed with meditation. So I do the meditation every day for 20 minutes.
योग का मतलब होता है कनेक्शन। कनेक्शन किसके साथ? माँ के साथ, बाप के साथ, बीवी के साथ नहीं। Connection with supreme the creator, जिसको अरबी में बोलते हैं खालिक, the creator of this universe. उसी के साथ जुड़ जाओ और फिर चलते रहो, काम करते रहो। मेरा पर्सनल व्यू है कि ये कोई दीन किसी धर्म किसी के साथ नहीं है। हाँ, किसी ने ये किसी आदमी ने ये बताया है, अगर वो हिंदू है उसका मतलब ये नहीं है कि ये हिंदुइज्म बन गया। अब मोबाइल टेक्नोलॉजी बाहर से आ गया, अब इसको हम नहीं कहेंगे ये क्रिश्चियन क्रिश्चियन डिवाइस है। तो मेरा पर्सनल व्यू ये रहा है, ये दीन रिलीजन नहीं है, just getting connected with him, then doing things for physical body, for emotional and for spiritual. जब हम इसको इकट्ठा करेंगे, लाइफ बिकम्स बेटर। मेडिटेशन करने से एंडोर्फिन्स बनते हैं और एंडोर्फिन ऐसी चीज़ है जैसे कि मैंने 40 साल की प्रैक्टिस में दो बार मॉर्फिन प्रिस्क्राइब किया है और इस्तेमाल किया है। एंड मॉर्फिन से 20 गुना एंडोर्फिन ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। और अगर अब ये मैन्युफैक्चर हो सकता था, ये तो सब बाज़ार में मिलता है, लेकिन ये सिर्फ मेडिटेशन करने से बॉडी में सेंथेसाइज हो सकता है और अगर कोई भी दर्द होगी तो दर्द नहीं रहेगी।
योग से स्ट्रेस फ्री लाइफ जी सकते हैं हम लोग और जो लाइफ है वो बैलेंस रहती है। हर हर फील्ड में बैलेंस हम सीखते हैं योग से और माइंड टेंशन फ्री रहता है। अभी वर्ल्ड की स्थिति देख कर के तो यही है कि योग तो सबको आना ही चाहिए क्योंकि योग से जो है माइंड और बॉडी पूरा रिलैक्स रहता है।
इंटरनेशनल योग दिवस है तो मैं ये चाहूँगा फर्स्ट मैं ऐसे योग करूँगा कि पहले first soul conscious second universal conscious then और साथ साथ में फ़िज़िकल भी कुछ होना चाहिए क्योंकि ये जो शरीर है ये भी एक एज ए क्लोथ यूज़ किया जाता है सोल के लिए तो इसके लिए भी कुछ ना कुछ होना चाहिए।
का सुखासन की स्थिति में बैठकर जिस प्रकार दोनों हाथों को ऐसे लेकर आराम से जो भी अपना मन परमात्मा के स्मरण में लगाते हैं, ठीक है, उससे जो शक्तियाँ वगैरह परमात्मा की शक्तियाँ हैं वो हमें मिलती है, जिसके कारण आत्मविश्वास मजबूत होता है। राजयोग ऐसा योग है जिससे मनुष्य नर से नारायण बनता है, पतित से पावन बनता है।
राजयोग का जो हमने अभी <clears throat> कुछ समय से चालू किया है Brahma Kumaris के सेंटर पे जा कर के, और उससे हमें काफ़ी मेंटल पीस मिलता है। तो हम रोज़ उठ के अमृत वेला करते हैं और प्रभु से अपने आप को जोड़ते हैं। जब हम अपने आप को बिल्कुल हल्का करेंगे और योग करेंगे तो हमारे अंदर दूसरे के प्रति जो है अच्छी सद्भावना अपने आप अंदर से पैदा होगी, हमारे सारे विकार दूर होंगे, मन शांत होगा। जब मन शांत होगा तो सद्भावना आएगी।
मेरे को लगता है अपने इंडियन एजुकेशन सिस्टम में योग को एक सब्जेक्ट के रूप में शामिल करना चाहिए। बहुत सारी संस्थाएं इसके लिए प्रयास कर रही है और मेरे को लगता है जल्दी ये एजुकेशन सिस्टम में आएगा।
योग से खुशी मिलती है और पढ़ाई में मन लगता है।
योग से अपने चेहरे पे ग्लो आता है।
योग मतलब हमारी आत्मा को परमात्मा से कनेक्ट करना। हम हम योग में अपने आप को आत्मा मान के उस परम धाम में जाके परमात्मा से कनेक्ट होते हैं, उनसे सारी शक्तियाँ लेती है, उनसे हमारे दिन पूरा अच्छा वो गुजरता है, हमें पढ़ाई में बहुत अच्छा मिलता है।
मेडिटेशन से मन शांत रहता है, सारे दिन शांति रहती है। एक बार सुबह कर लेते हैं तो सारा दिन फ्रेश फ्रेश रहते हैं, बहुत अच्छा लगता है।
मैं राजयोग करती हूँ, इससे जो मेरी लाइफ में फ़ायदे आए वो बाकी लोगों को बता के और उनको प्रैक्टिस करके कि आप भी इसका फ़ायदा लो उसके ऐसे।
जब से जुड़ी हूँ ओम शांति से चार साल हो गए, तब से मैं ध्यान में बैठती हूँ। उसके बाद मेरे को गुस्सा बहुत कम आता है। पहले बहुत गुस्सा आता था मेरे को। काफ़ी फ़ायदा सब बोलते हैं तेरे में चेंज आ गया है और मन को भी शांति और शरीर में शक्ति आ गई है वापस काम करने को, कुछ न कुछ करूँ। घर में सबसे शांति से रहती हूँ, सबसे सब शांति से रहते हैं, अच्छा लगता है, एक दूसरे से प्यार से बात करते हैं। पहले ऐसा नहीं था, वो उधर मुँह वो उधर मुँह, जब से जुड़े हैं, बहुएँ जुड़ी हैं, मैं जुड़ी हूँ, सब मैं मेडिटेशन करने के बाद सबको भी जोड़ा है, बच्चों को भी, तो सब खुश रहते हैं।
पहले तो हमने हठ योग सीखा था, जैसे तो उससे मैं मैं योग करती थी तो मेरी ब्रीदिंग प्रॉब्लम काफ़ी सारे बीमारियाँ दूर हो गई। और अभी हमने राजयोग सीखा है, जिससे मेंटली हम बिल्कुल शांत रहते हैं और मैं मेंटल जो डिजीज़ हैं वो भी दूर होती हैं। और हमने राजयोग से सीखा कि हम भी शांत रह सकते हैं और वातावरण भी शांति से, शांति की हम फैला सकते हैं।
गृहिणियों के लिए योग बहुत ज़रूरी है। वो तनाव मुक्त रहती हैं और मन मन शांत रहता है और हमेशा स्वस्थ रहती हैं, आलस्य नहीं आता है। वो हर वक्त एक्टिव रहती हैं, इसलिए एक्टिव रहने से पूरी दिनचर्या अच्छी रहती है और काम अच्छी तरह से करती हैं और कभी किसी से फिर गलत नहीं बोलती हैं इससे।
योग सीखने के लिए हमें Brahma Kumaris संस्था में जाकर योग का अभ्यास करना चाहिए, ताकि हम परमात्मा से शांति के वाइब्रेशन, सुख और आनंद के वाइब्रेशन ले सकें। मेडिटेशन मन को शांत करने में, मन को खुशनुमा बनाने में, मन को प्रेम से भरपूर करने में बहुत ही सहयोग देता है। इससे हमें परमात्मा की वाइब्रेशन मिलती है, परमात्मा के गुण हमारे में आने शुरू हो जाते हैं, परमात्मा की तरंगें हमारे में आने शुरू हो जाती हैं, परमात्मा के सारे ही गुण हम में दिखाई देने शुरू हो जाते हैं। इसलिए योग का हमारे जीवन में बहुत ही महत्व है।
योग से बहुत सारे बेनिफिट्स हैं कि हम लोग जो है स्टडीज़ अगर बच्चे करें तो उससे बहुत ज़्यादा स्टडीज़ में कंसंट्रेशन अच्छे से लगता है और मेडिटेशन से हम लोग मतलब ज़्यादा गुस्सा नहीं करते हैं और बहुत पीस मिलता है हमें उससे और खुशी भी मिलती है।
हम योग करने से बहुत खुश हो जाते हैं और हम चंचल नहीं होते और मेरे पेरेंट्स बहुत खुश हो जाते हैं।
हम लोग योग करते टाइम अपने आप को सोल समझ के भगवान को याद करते हैं और विजुअलाइज करते हैं कि हमारे अंदर बहुत सारी पावर्स आ रही है। For example peace, purity, happiness, love.
योग कैसे करते हैं? आप बताओ टिया।
इसे पूछो।
हमें नहीं पता योग कैसे करते हैं।
हम बाबा के कमरे में बैठते हैं, आराम से बाबा को याद करते हैं, ऐसे ही योग करते हैं। योग कैसे करते हैं?
इधर आके तीन दिन में वो किसी भी हालत में कहीं भी ये ज्ञान नहीं मिल सकता था। ऐसा ज्ञान मेरे को सिर्फ तीन दिन में ये जैसा स्वर्ग जैसा ये Brahma Kumaris विश्वविद्यालय मुझे स्वर्ग जैसा लगा है।
मेडिटेशन माना every time whenever I free मैं मेडिटेशन करती हूँ। मेरी एक कंसंट्रेशन मेरा जो है वो बुद्धि योग एक परमात्मा से जोड़ती हूँ। मैं समझती हूँ ये योग है जिससे मैं हर एक स्टेप में सफलता अनुभव फील करती हूँ।
इंडिविजुअली अलग से माना हम अधिक से अधिक अगर आ, सारी दुनिया को इसके फ़ायदे बताए सबसे पहले हम इस आ, इस चीज़ का फ़ायदा लें और पहले हम अपने घर से चीज़ को शुरू करें। चैरिटी बिगिंस एट होम तो हम सारे संसार के आगे सैंपल बनकर उन सब लोगों को इस चीज़ का फ़ायदा बना बताकर हम सबको अवेयर कर सकते हैं योगा के बारे में। और भारतीय संस्कृति में प्राचीन काल से ही योग का महत्व रहा है, इसलिए आयुर्वेद और ये सब चीज़ें, पतंजलि, ये सब हमारी भारतीय संस्कृति से ही रही है। लेकिन साथ ही साथ वो चीज़ आज फिज़िकल योगा के रूप में हमारे सामने उभर के आई है, परंतु परमात्मा जो हमें समझाता है वो आध्यात्मिक योग, जिसको राजयोग कहा जाता है, जो सभी योगों का राजा है, जिसको जो संन्यास योग, तत्व योग, हठ योग, इस सभी योग इस एक योग में समाये हुए हैं। तो ये राजयोग माना सबसे पहले हम अपने मन के राजा बने और मन हमारा जितना कंट्रोल होगा, जितना हमारे अंदर कंट्रोलिंग और रूलिंग पावर आती जाएगी, उतना हम अपनी कर्मेंद्रियों को कंट्रोल करके रोग मुक्त हो सकते हैं। योग से ही रोग खत्म होंगे।